दोस्तों अगर आप चॉकलेट का परफ्यूम बनाना चाहते हैं, मतलब जिसमें से जो बहुत ज़्यादा जो तेज़ है चॉकलेट फ्लेवर जो अगरबत्ती या फिर धूपबत्ती होती है, तो उसमें कौन सा जो परफ्यूम में कौन सा जो रेजिनोड है वो इस्तेमाल किया जाता है, आज की वीडियो हम जानेंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शैलेश और मेरे YouTube channel shree omkar sugandhalaya में आपका स्वागत है। तो देखिए, इससे पहले मैंने आपको जो दो रेजिनोड बताए, एक मैंने गूगल का बताया, एक मैंने आपको बेंजोन का बताया, तो वीडियो में जाके देख लेना, पिछली वीडियो मैंने बता चुका हूँ। तो देखिए, जो आज का जो रेजिनोड है वो बहुत कम लोग जानते हैं, पर इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा दोस्तों कॉस्टली होता है, क्योंकि दोस्तों ये ऑर्गेनिक वे में ही निकाला जाता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो देखिए, इसका मैं नाम आपको पहले ही रिवील कर देता हूँ क्योंकि बहुत कम लोगों को नॉलेज इसकी है। तो देखिए, इसका नाम है ऑरिस रेजिनोड करके आता है, मैं सब टाइटल आपको लगा दूंगा। अब देखिए, इस्तेमाल ये मतलब निकलता कैसे है, तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं। तो देखिए, जो फूल है, देखिए स्क्रीन पे आपके सामने इस समय दिख रहा होगा, देखिए जो फूल है, ठीक है, ये फूल की जो जड़ होती है, मतलब जो पेड़ होता है उसकी जो जड़ होती है, जो भी आपके सामने इस समय दिखाई दे रही होगी। तो देखिए, इसको एक्सट्रैक्ट करके, मतलब इसको अगर हम हिंदी में कहें तो वाष्पीकरण करके, मतलब पूरी तरह डिस्टिलाइजेशन करके जो ऑरिस रेजिनोड का हम निकालते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों इस्तेमाल किया जाता है, विदेशों में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी जो फ्रेगरेंस होती है काफ़ी ज़्यादा स्वीट होती है। और जो अगर आप चॉकलेट का परफ्यूम बनाना चाहते हैं, चॉकलेट से मिलती जुलती जो इसकी जो ओडोर है वह होती है, आपको दिख गया होगा, ठीक है। जो जड़ होती है इसके इसके अंदर से निकाल जाता है, देखिए फूलों के अंदर से नहीं निकाला जाता, इसकी जड़ होती है, ठीक है। कभी कभी इसे ऑरिस रूट नोजिनोड भी कहा जाता है, ऑरिस रूट रेजिनोड भी कहा जाता है, क्योंकि हम दोस्तों इसकी जड़ से निकाल जड़ को निकालते हैं। आपको बहुत कम लोगों को पता है। तो फूल मैंने आपको बताया दोस्तों किस तरह का होता है इसका। और जो जड़ होती है, देखिए मेन इसकी होती है जड़, जड़ के अंदर से ही जो एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसके अंदर से निकाला जाता है। अब देखिए ऑर्डर मैंने आपको ऑलरेडी बता दी, चॉकलेट की ऑर्डर होती है, परफ्यूम बनाना चाहते हैं अगर आप चॉकलेट का, तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड है कि आप क्वांटिटी कौन सा परफ्यूम बनाना चाहते हैं। मान लीजिए आप कोई ऐसा परफ्यूम बनाना चाहते हैं पूरी तरह से जो एक आप अगरबत्ती के अंदर डिपिंग करें और उसमें पूरी तरह से चॉकलेट की जो फ्लेवर है वह आए, तो आप दोस्तों एक किलो में इसे आप साठ परसेंट तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी एक किलो में छः सौ ग्राम तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप कोई चाहते हैं कोई फैंसी नोट अगर इस्तेमाल करना, तो आप इसे दोस्तों लगभग दस से लेके जो पंद्रह परसेंट है एक किलो परफ्यूम में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी सौ ग्राम से लेके डेढ़ सौ ग्राम तक आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि जलने के बाद में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो फैंसी एक जो नोट है आपके परफ्यूम के अंदर से आएगा, या अगरबत्ती मान लीजिए उसके अंदर से आएगा।
तो आज का जो रेजिनोड है वह है ऑरिस रेजिनोड, काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली भी होता है। क्यों? क्योंकि बहुत ही ज़्यादा दोस्तों तेज़ होता है, स्वीट होता है। मतलब ज़रूरी नहीं कि आप चॉकलेट का ही परफ्यूम बनाएं, तो दोस्तों कई तरह के जो फैंसी नोट है आप इससे बना सकते हैं। बाज़ार में जितने भी जो फ्रेगरेंस वगैरह है, अधिकतर जो फैंसी जो फ्रेगरेंस होती हैं, ठीक है, अधिकतर में इस्तेमाल किया जाता है। किसी किसी मैंने इस्तेमाल नहीं किया, मैं सबको इस बारे में नहीं जानता हूँ कौन क्या इस्तेमाल कर रहा है। कोई फैंसी अगर इस्तेमाल कर रहा है नोट जिसमें कि चॉकलेट का फ्लेवर है, तो जिसमें ऑरिस नोट ज़रूर ही डाला जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी जो कि मैंने आपको बताई कि चॉकलेट परफ्यूम में आप कौन सा रोजी नोट इस्तेमाल करेंगे। आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना दोस्तों, अच्छी नहीं अच्छी लगे तो डिसलाइक कर देना। मैं फिर से मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।